गोश्बग इलाके से बड़ी खबर सामने आ रही है आपको बता दे एक बैंक मैनेजर को टार्गेट किया गया है ग्रामीन बैंक का बैंक मैनेजर जब अपनी ड्यूटी पर जा रहा था और बैंक के बिलकुल बाहर पहुचा तब नामालूम बंदुगबरदारों द्वारा उसको गोलियों का निशाना बनाया गया हाला कि यह निशाना चुक गया और वो बाल बाल बच गया है बताया जा रहा है कि यहां पर उसकी पोस्टिंग थी हाला कि यह गनिमत है कि बैंक मैनेजर बाल बाल बच गया है और उसे गोली नहीं लगी है ग्रामीन बैंक का बैंक मेनेजर जिसको टारगेट करने की कोशिश की गई है जो की एक आउटसाइडर है फिलहाल पटन के गोश्बग इलाके की बात करें पूरे इलाके को मुहासरे में ले लिया गया है और सेक्योर्टिफ फोर्स द्वारा बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन चुला जा रहा है इस हमाले से जैसे ही कोई अपडेट सामने आएगा आप तक जरूर पहुंचाएंगे फिलहाल इस अपडेट में इतना ही दिखते हैं